किसान भाइयों, यदि आप जो Thrips रसचूसक कीट होता है उसे कंट्रोल करने से परेशान हो चुके हैं, यानी कि आप बहुत सारे टेक्निकल यूज़ कर सके हैं फिर भी उनसे वो कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो हम आपको इस वीडियो में एक जानकारी देंगे जिसमें आपको एक combination बताएंगे जो आप आजमा सकते हैं और आप इस combination का उपयोग करके भी Thrips को कंट्रोल कर सकते हैं। क्योंकि जब भी आप पेस्टिसाइड शॉप पर जाते हैं तो आपको जो दुकानदार रहता है वो हम कुछ जाने माने टेक्निकल देता है, जैसे कि Fipronil, Imidacloprid, प्रोफेनोसाइपर, डाइमेथोएट थर्टी परसेंट ई और एसीफेट, इस प्रकार के जो रसचूसक कीट को कंट्रोल करने के लिए टेक्निकल आते हैं वो आपको देता है। लेकिन इस वीडियो में हम आपको कुछ हटके टेक्निकल combination बताएंगे जिससे आप छिड़काव कर सकते हैं, क्योंकि जब आप एक ही तरह के टेक्निकल बार-बार स्प्रे करते हैं तो जो कीट रहते हैं वो उन टेक्निकल के प्रति रेजिस्टेंस हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो मरना बंद हो जाते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको कुछ अलग combination बता रहे हैं, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चलिए किसान भाइयों, हम शुरू करते हैं। किसान भाइयों, इसके लिए आपको जो Dow agro science कंपनी का जो Tracer आता है, यानी कि जो टेक्निकल रहता है Spinosad 45% sc फॉर्म में, वो वाला टेक्निकल आपको रखना है। और उसी के साथ आपको जो घाड़ा कंपनी का Police आता है, यानी कि जो जाना पहचाना टेक्निकल Fipronil 40% प्लस Imidacloprid 40%, केवल इन दोनों को आपको अच्छे से मिक्स करना है और सिलिकॉन बेस्ड चिपको के साथ मिलाकर सही मात्रा में स्प्रे करना है। इसका डोज आप इसमें जो Fipronil 40% और Imidacloprid 40% रहता है उसको आप, यानी कि जो घाड़ा कंपनी का Police रहता है उसको आप 10 ग्राम प्रति 15 लीटर वाटर या फिर आप 80 ग्राम प्रति एकड़ रखना है। और जो Spinosad 45% sc फॉर्म में टेक्निकल का जो Tracer insecticide है उसको आप 7 ग्राम प्रति 15 लीटर वाटर या फिर आप 70 से 80 ग्राम प्रति एकड़ रख कर दोनों को मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह एक अच्छा combination है जिससे आपको Thrips के साथ ही जो caterpillar इल्लिया और जो अन्य इल्लिया होती हैं वह भी कंट्रोल हो जाती हैं, यानी कि यह एक बहुत ही प्यारा combination है, यानी यह सभी प्रकार के insect को कंट्रोल कर लेता है। तो किसान भाइयों, यदि आपके लहसुन, प्याज, कपास, मिर्च आदि फसलें जिनमें रस चूसक कीटों का प्रकोप है, अगर वो कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो आप इस combination को स्प्रे करके कंट्रोल कर सकते हैं। यह 15 दिनों तक आपके insect को कंट्रोल करके रखेगा और उसके बाद यदि वापस insect आ जाते हैं, यानी कि Thrips आ जाती हैं, तो आप इसे दोबारा स्प्रे कर सकते हैं। तो आप इसे 15 दिन में रिपीट भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि यह जानकारी आपको समझ में आए तो वीडियो को एक लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं इसी रोचक जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।